तो चलिए आज के हम इस वीडियो में prashnawali 2.4 एन इच्छिक, देखिए हमारे स्टूडेंट क्या होता है ना कि हम लोग पढ़ते हैं Exercise 2.1, 2.2, 2.3, लेकिन जब 2.4 का बारी आता है तो हम लोग देखते हैं कि ये इच्छिक है। इच्छिक का मतलब होता है आपके इच्छा अनुसार, ये जरूरी नहीं है आपको एग्जाम जो है, जो आप लोग का ये जो सेंटर है जिस जहाँ से बुक बना हुआ है, जो आप लोग एग्जामिनर एग्जाम लेता है, वो कह रहा है कि ये आप बच्चों ये इच्छिक चैप्टर है, आप पढ़ने का मन होगा तो आप पढ़ सकते हो और नहीं पढ़ने का मन होगा तो नहीं भी पढ़ सकते हो। बात को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। और उसके साथ साथ में नीचे पर एक डिस्क्लेमर मार दिया है, देखो कि यह प्रश्नावली परीक्षा के दृष्टि से नहीं है। अच्छा भाई साहब ये बताओ, ये तो इसने लिख दिया कि प्रश्नावली परीक्षा के दृष्टि से नहीं है और साथ में भी लिखा कि इच्छिक है, लेकिन क्या होता है कि हमारे कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, और कहाँ पर पूछा जाता है, ये 5 नंबर में पूछ लिया जाता है। तो समझो कि आप मान लो कि इस बुक के अनुसार देखोगे प्रश्नावली परीक्षा के दृष्टि से नहीं है, इच्छिक है, और आपसे क्वेश्चन कर दिया, आपका 5 नंबर छूट जाता है। तो 5 नंबर पता है ना कितना होता है वैल्यू, बहुत ज़्यादा वैल्यू होता है, ठीक है। तो इसलिए जो लोग सोच रहे हैं कि परीक्षा की दृष्टि से नहीं है, आप ये मन से भ्रम निकालें और इस एक्सरसाइज को पढ़िए, और साथ में आपको क्या प्रॉफिट होगा वो भी हम समझा देते हैं। यदि आप टेंथ में इसको पढ़ लेते हो तो इलेवेंथ में भी इसका काम है। अब ऐसा तो नहीं है कि आप टेंथ तक पढ़कर छोड़ दोगे, आगे भी काम है, ठीक है। और एग्जाम में आपके 10 क्लास में भी पूछ लिया जाता है कभी कभी 5 नंबर में, तो प्लीज ये आप मन से भ्रम निकाले कि इच्छिक है, ठीक है। इसको पढ़ना बहुत जरूरी है, ओके। पढ़ लीजिए यार, क्या एक घंटा में आपको पढ़ा देंगे पूरा, और आप लोग सीख भी जाएंगे। बिल्कुल आसान तरीका सिखाएंगे, बिल्कुल मजा आएगा, बस ध्यान से आप लोग देखिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है कि सत्यापित कीजिए कि निम्न त्रिघात बहुपद, देखो त्रिघात, अभी आपने द्विघात पढ़ा था लेकिन हमें त्रिघात है, मतलब 3 चीज रहेगा। बहुपदों के साथ दी गई संख्याएं उसकी शून्यक है, मतलब शून्यक दिया गया है। प्रत्येक स्थिति में शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की स्थापना कीजिए। देखिए आपने जो 2.2 में पढ़ा वो द्विघात बहुपद था, जो आप 2.2 में किए हो वही सेम चीज यहाँ भी करना है, लेकिन यहाँ पर त्रिघात है, 3 गो है, वहां पर 2 था, यहाँ पर 3 आया हुआ है, ठीक है। त्रिघात यानी क्यू, तो वैसा ही बनेगा, लेकिन थोड़ा इसका प्रोसेस जो होगा लॉन्ग होगा, लेकिन समझिएगा तो बहुत ईजी लगेगा, ठीक ना। आइए इसको बना करके आप लोगों को दिखाते हैं, ठीक है। बनाएंगे तब ना पता चलेगा। देखिए हम क्या करते हैं, इस बुक को यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है, और हम क्वेश्चन पहले से लिख करके यहाँ पर रेडी रखें, तो हम इसको क्या करें, सॉल्व कर देना। आइए, बहुत इजी है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। इसका देखिए Solution, सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो दिया हुआ है ये पी एक्स का वैल्यू होता है, ठीक है। तो पहले इसको लिख लेंगे, पी एक्स बराबर क्या दिया हुआ है, two x cube plus x square minus five x plus two दिया हुआ है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, त्रिघात बहुपद में क्या करते हैं ये समझिए थोड़ा। पहले आपको ये भी चेक करना होता है कि यदि हम वन बाई टू एक्स के बदले यदि वन बाई टू भरते हैं तो ये जीरो होता है कि नहीं होता है। नहीं होगा तो फिर ये शून्यक नहीं हो पाएगा, ठीक है। फिर वन को इसमें रखकर चेक करेंगे कि ये जीरो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, फिर माइनस टू को रखकर चेक करेंगे कि इस शून्यक है कि नहीं है। ये आपको जांच करने के लिए एक उपाय होता है, ठीक है। और सभी क्वेश्चन में आप ऐसा ही करना, पहले जो क्वेश्चन दिया रहता है त्रिघात का उसको लिख लेंगे, और फिर यहाँ पर जो शून्यक दिया हुआ है एक बटा दो, फिर इसमें एक्स की जगह रखेंगे, फिर एक रखेंगे, फिर माइनस दो रखेंगे। पहले हम चेक कर लेते हैं, आइए। पहले एक बटा दो है तो हम क्या करते हैं, एक बटा दो रख करके चेक करते हैं। एक बटा दो, जहाँ जहाँ एक्स है एक बटा दो रखेंगे, तो दो इंटू वन बाई टू का होल क्यूब और प्लस एक्स का मान है एक बटा दो का स्क्वायर माइनस फाइव एक्स का मान है एक बटा दो और प्लस टू। यहाँ से क्या हो जाएगा, पी वन बाई टू बराबर, ये देखो टू का टू वन और दो के पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो आठ हो जाएगा, प्लस एक और दो के पहाड़ा दो बार तो चार हो गया, और ये पाँच बटा दो हो गया और ये दो हो गया, ठीक है। इसको कटा दो, चार बार में कट जाएगा, यानी पी वन बाई टू का जो वैल्यू आया एक बटा चार प्लस एक बटा चार माइनस पाँच बटा दो और प्लस दो, और कुछ नहीं तो एक लिख सकते हो, ठीक है, बाटा में। अब क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। भाग देंगे एक, भाग देंगे एक बार में, ये दो बार में पाँच दूनी का दस, और ये चार बार में चार दूनी का आठ, आठ नौ दस, दस में से दस जाएगा जीरो, जीरो बटा चार आ गया, यानी जीरो बटा चार क्या आ गया, जीरो। देखो ये क्या होंगे, ये शून्यक होंगे, क्यों, क्योंकि जीरो आ गया। तो इसको लिखेंगे, इसको लिखेंगे हम कि एक बटा दो, एक बटा दो बहुपद जो है, एक बटा दो जो बहुपद है वो पी एक्स का एक शून्यक है। ये लिखना बहुत जरूरी है, ठीक है ना, एग्जामिनर देखता है, एक शून्यक है। ओके, हमने एक चेक कर लिया। अब फिर इस एक को रखकर चेक करेंगे, आइए उसको भी रखकर चेक करते हैं। पी वन कहाँ पे, ये पी एक्स में, ठीक है। तो टू इंटू वन का होल क्यूब प्लस वन का स्क्वायर फाइव इंटू वन और प्लस टू, क्या हो जाएगा, ये two plus one minus five और प्लस टू, ये कितना जाएगा, दो दो चार एक पाँच, पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, यानी ये भी क्या है, एक शून्यक है। तो इसको भी लिखेंगे, एक जो है बहुपद पी एक्स का एक शून्यक है, एक शून्यक है। ओके, फिर क्या करेंगे, माइनस दो को रख कर चेक करेंगे, ठीक है। सबको बारी बारी से रख करके चेक करना है, तीनों को, ठीक है। तो अब p माइनस टू है ना, तो माइनस टू को रख कर चेक करते हैं, क्या हो जाएगा, टू एक्स क्यूब है तो माइनस टू का whole cube plus minus two का whole square minus five into minus two और प्लस टू, ये आठ हो जाएगा, आठ दूना का सोलह और दो दूनी का चार, पाँच दूनी का दस और प्लस टू, चार चौदह सोलह, सोलह में सोलह जाएगा जीरो, यानी ये भी क्या आ गया, ये भी हमारा माइनस टू भी एक बहुपद पी एक्स का शून्यक है, पी एक्स एक शून्यक है। ओके, इतना समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको हम जैसे हम लोग द्विघात बहुपद में क्या करते थे, याद है, द्विघात बहुपद में हम शून्यकों का क्या करते थे, शून्यकों का गुणांकों के संबंध स्थापित करते थे ना, तो वहां से हम ए बी सी का मान निकालते थे। यहाँ पर क्या निकालेंगे, ए बी सी डी का मान निकालेंगे, ठीक है। यहाँ लिखेंगे हम शून्यकों और गुणांकों के संबंध, अब निकालना है हमें शून्यकों तथा गुणांकों के संबंध। ओके, तो शून्यकों तथा गुणांकों के संबंध कैसे निकालेंगे, देखिए जो पी एक्स बराबर दिया है उसको लिख लीजिए, पता है ना, अपने पेज में देखिए पी एक्स का मान ए दिया हुआ है, लिखिए two x cube plus x square minus five x plus two दिया हुआ है। अब यहाँ से पता है हम किससे कंपेयर करते थे, द्विघात में a x square plus b x plus c से कंपेयर करते थे, तुलना करते थे। यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी तुलना देखिए लिख ही देते हैं, इसकी तुलना, और एग्जाम में आप ऐसा ही लिखना एकदम पाँच में पाँच मिलेंगे। ए एक्स क्यू त्रिघात बहुपद का सूत्र होता है a x cube b x square plus c x और प्लस डी से करने पर, डी से करने पर तो क्या हो जाएगा, देखो इसको इससे कंपेयर करेंगे, एक्स क्यू एक्स क्यू खत्म, तो ए का मान क्या आ जाएगा दो, ए बराबर आ गए दो। फिर इसको इससे कंपेयर करेंगे, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो बी का मान कितना है, इसमें कुछ नहीं तो एक रहता है, तो बी का मान एक हो गया। फिर इससे इसे करेंगे तो सी का मान माइनस पाँच हो जाएगा और डी का मान टू हो जाएगा, ठीक है। ए बी सी डी का मान निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए, अब इसके साथ में क्या दिया गया है आपको, एक बटा दो एक और माइनस दो जो है ये दिए गए क्या है, शून्यक है, तो इसको भी लिख लेंगे। पी एक्स के लिए पी एक्स के लिए दिए गए शून्यक, दिए गए शून्यक क्या क्या है, एक बटा दो, माइनस दो और एक है, ठीक है। इससे कोई फर्क नहीं है कि एक यहाँ लिख दिए माइनस दो यहाँ लिख दिए, उससे कोई फर्क नहीं है, आप कहीं भी लिखो, लेकिन जो दिया उसको लिखना पड़ता है, ठीक है। ये बात समझ में आई। अब देखिए, अब आप लोग को, अब इधर आइए, अब हम इसको आगे बढ़ते हैं। क्या है, शून्यक लिख लिया ना, देखिए यहाँ पर थोड़ा समझा देते हैं। जो पी एक्स का शून्यक है ये क्या है, ये अल्फा है और ये क्या है, बीटा है, और तीन गोला में क्या होता है, गामा हो जाता है, ठीक ना। लेकिन हमने क्या किया, देखो हमने उल्टा लिख लिया है, एक बटा दो एक माइनस दो, यदि हम इसको इधर उधर लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक ना, इसलिए इसको अल्फा और यहाँ पर एक रखिए और यहाँ पर माइनस दो रखिए, मतलब जिस तरह से दिया हुआ है उसको हम सेपरेट ही लिखेंगे। नहीं दिख रहा है क्या, अब दिखेगा, जो दिया हुआ है उसको हम सेपरेट ही लिखेंगे। एक बटा दो एक माइनस दो, तो ए अल्फा और ए बीटा और ए क्या हो जाएंगे, गामा हो जाएंगे, ठीक है। लाइन बाय लाइन रहेगा तभी ना अल्फा बीटा गामा पढ़ने में अच्छा लगेगा, नहीं तो गलती कर देंगे हम लोग। तो एक बटा दो एक माइनस दो, अल्फा बीटा गामा हो गए, ठीक है। तीन गोला में अल्फा बीटा गामा होता है, दो गोला में सिर्फ अल्फा बीटा होता है, तीन गोला है तो गामा भी आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे क्या, सबसे पहले आप क्या चेक करते हो, अल्फा प्लस बीटा, लेकिन इसमें तो तीन है ना, तो alpha plus beta gamma check होगा, और इसका भी जो फार्मूला होता है माइनस बी बाई यही होता है। तो अल्फा का मान क्या है, एक बटा दो, देख लो एक बटा दो है, बीटा का एक, अल्फा का मान है एक बटा दो और बीटा का एक, और गामा का क्या था माइनस दो ना, माइनस दो, अब बराबर माइनस का माइनस बी, बी का मान क्या है, बी का मान है, बी का मान एक, ठीक है, बी का मान है एक, और ए का मान क्या है, ए का मान देखिए, ए का जो मान है, ए का जो मान है टू है, तो यहाँ पर क्या कर देंगे, टू भर देंगे, ओके। अब क्या करेंगे, इसको हल करिए, कुछ नहीं तो एक, कुछ नहीं तो एक, एलसीएम हो गया दो, एक और ये दो और ये माइनस चार बराबर है माइनस एक बटा दो, घटाएंगे तो ये भी आ जाएगा माइनस एक बटा दो बराबर माइनस एक बटा दो। देखो तो ये क्या हो गया, दो शून्य के क्रम संसार क्या हो गए हमारे, ये बराबर हो गए, ठीक है। अब देखिए अल्फा बीटा गामा हो गया, अब इसके बाद क्या निकालते हैं, अल्फा बीटा बीटा गामा और गामा अल्फा। त्रिघात में एक अल्फा बीटा गामा होता है और उसके साथ में एक alpha beta beta gamma gamma alpha होता है, ठीक है। और इसका जो फार्मूला होता है सी बाई ए होता है। तो alpha beta beta gamma gamma alpha आपको सब मान पता है, ठीक है। अल्फा का मान एक बटा दो है तो एक बटा दो, बीटा का मान एक है तो एक, बीटा का मान एक है और गामा का मान कितना है माइनस दो तो माइनस दो प्लस गामा का मान है माइनस दो और अल्फा का मान है एक बटा दो, और यह है सी, सी, सी का वैल्यू कितना है देखिए तो सी का जो वैल्यू है माइनस पाँच है, सी का जो वैल्यू है माइनस पाँच है, और ए का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू है टू, तो यहाँ पर भर दो टू। अब इसको सॉल्व करो, ये हो जाएंगे एक बटा दो और ये माइनस दो और ये माइनस दो बटा दो बराबर में माइनस पाँच बटा दो। यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, एलसीएम दो, यहाँ पर हो जाएगा एक माइनस और ये हो जाएगा दो दूनी का चार और ये हो जाएगा माइनस दो बराबर में माइनस पाँच बटा दो, माइनस चार और दो माइनस छः, माइनस छः में से जाएगा माइनस पाँच बटा दो बराबर माइनस पाँच बटा दो, ये हो गया, ये भी सेम आ गया। अब क्या करेंगे, तीनों ये तो ये तो जोगफल का था, ठीक है, अब गुणनफल और निकालते हैं, तीनों शून्यकों का गुणनफल यानी अल्फा बीटा गामा, इसका क्या होता है माइनस डी बाई ए होता है। अल्फा का मान क्या है एक बटा दो, बीटा का मान है एक और गामा का मान है माइनस दो, और माइनस और डी का मान क्या है, यहाँ से लाएंगे, डी का मान दो है तो डी का मान दो हो गया और ए का मान दो है, सबको गुना कर दीजिए तो माइनस दो बटा दो हो गया, माइनस दो बटा दो हो गया, कटा दो तो एक बराबर एक हो गया, ठीक है। अब एक बराबर एक हो गया, देखिए तो ए भी सेम आ गया, ए भी सेम आ गया और ए भी सेम आ गया, तीनों सेम हो गया। तो हम क्या लिखेंगे, इस प्रकार, इस प्रकार क्या हुआ, इस प्रकार जो पी एक्स के, पी एक्स के शून्य को, पी एक्स के शून्यकों तथा गुणांकों, गुणांकों के संबंध स्थापित होते हैं, संबंध स्थापित सत्यापित होते हैं। ये आपका आंसर। देखो हमारा कहना था, इस क्वेश्चन का नाम था हमारा नहीं, कि निम्न त्रिघात बहुपदों के साथ दी गई संख्या शून्यक है, उनके शून्यक दिया गया है, प्रत्येक स्थिति में शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध को स्थापित कीजिए। मतलब कि इसको जांच कीजिए कि तीनों बराबर हैं कि नहीं है, ये भी बराबर है, ये भी बराबर है और ये भी बराबर है। तो ये सब क्वेश्चन में आपको कुछ नहीं सीखना है। जब त्रिघात कह दिया जाए तो पहले तो आप शून्य को जांच कर लीजिए, शून्य को जांच करने आ गया, फिर ए बी सी डी का मान निकाल लीजिए, फिर अल्फा बीटा आपको दिया रहता है गामा, और फिर आप एक बार अल्फा प्लस बीटा गामा निकाल लीजिए, फार्मूला याद कर लीजिएगा, माइनस बी बाई ए होता है, alpha beta beta gamma gamma alpha ये होता है सी बाई ए, ये याद कर लीजिए, और अल्फा बीटा गामा माइनस डी बाई ए, तीनों फार्मूला याद कर लीजिए, रख दीजिए ए बी सी डी का मान, आंसर। तो बहुत ईजी है, ठीक ना, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारे क्वेश्चन इजी हैं, बस आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए, ध्यान से करिए, सब हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तो हो गए क्वेश्चन नंबर वन। अब हम क्वेश्चन नंबर कौन सा देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, ठीक है, इसको हटा देते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर आपका टू, पहला का दूसरा क्या है आपके बुक में, बुक में देखिए आपका क्वेश्चन है कि एक्स क्यू दिख रहा है ना, x cube minus four x square plus five x minus two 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 one one है, ठीक है, टू वन वन है, ठीक है। तो आइए इसको भी सॉल्व किया जाए। X cube minus four x x square plus five x minus two two one one है, ओके। तो इस क्वेश्चन में आप लोग घबराने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट जैसे हमने क्वेश्चन नंबर टू फर्स्ट किया उसी तरह से इसका सेकंड भी होगा, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत इजी है, बस आप लोग पेशेंस के साथ देखते जाओ। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये पी एक्स का वैल्यू दिया होता है तो हम पी एक्स का वैल्यू लिख लेंगे। क्या है पी एक्स का वैल्यू आपका, ध्यान से लिखिए। पी एक्स का जो वैल्यू है x cube minus four x square plus five x minus two, okay. तो अब हम क्या करते हैं, एक बार दो रखेंगे, एक बार एक और एक बार एक, सबको रखकर चेक करते हैं कि शून्यक है कि नहीं है। तो हम पहले टू रखते हैं, टू रखे, जहाँ जहाँ एक्स है टू भर दो, टू का whole cube, four into two का square, five into two minus two, यानी यहाँ से ये आठ हो गए, दो दूनी चार सोलह हो गया, और पाँच दूनी का दस माइनस टू, दस आठ अठारह माइनस सोलह माइनस दो अठारह, यानी ये भी जीरो आ गया, ठीक है। इसको क्या कहेंगे कि जो दो बहुपद है ये क्या है, पी एक्स के एक शून्यक है, पी एक्स के एक शून्यक है, ठीक है। फिर हम एक रखकर चेक करेंगे, चलिए एक रखते हैं, पी वन, वन है ना, तो वन का whole cube, four into one का square, five into one minus two, ये वन माइनस फोर और ये फाइव और ये माइनस टू, पाँच एक छः माइनस चार दो माइनस छः, ये भी जीरो आ गया। यानी ये भी कहेंगे कि एक जो बहुपद है वो क्या है, पी एक्स के एक शून्यक है, ठीक है। अब देखिए, अब इस एक को रखने की क्या जरूरत है, दोनों तो एक ही बराबर है ना, तो एक ही पर काम हो गया, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पर कि दो एक क्या है, दो एक और एक बहुपद जो है पी एक्स के शून्यक है। लिख लेंगे कि दो एक तथा एक बहुपद बहुपद पी एक्स के पी एक्स के क्या है, शून्यक है। ओके, अब चलिए, अब हम क्या करेंगे, तुलना करेंगे। तुलना करके क्या करेंगे, ए बी सी डी का मान निकाल करके लाएंगे। जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन किया, लिखेंगे कि अब जो पी एक्स का वैल्यू है क्या है, पी एक्स का जो वैल्यू है x cube, x cube minus four x square plus five x minus two की तुलना, की तुलना किससे, a x cube plus b x square c x plus d के साथ करने पर, डी के साथ करने पर। ओके, तो क्या हो जाएगा, इसके साथ जब कंपेयर करेंगे तो ए बी सी डी का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, ए बी सी डी का वैल्यू हो जाएगा, इससे इससे कंपेयर करें तो कुछ नहीं तो एक रहता है, तो ए का मान एक हो गया। इसको इससे करेंगे तो बी का मान माइनस फोर हो गया, इसको इससे करेंगे सी का मान फाइव हो गया, इससे इससे करेंगे तो डी का मान माइनस टू हो गया। ठीक है, हमने ए बी सी डी का मान निकाल दिया। ओके, अब क्या करेंगे, अब हमारा जो बी ए, क्या बोलते हैं, ए, टू वन का बहुपद का जो शून्यक है वो दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, टू वन वन, यानी अल्फा बीटा गामा, इसको लिख लेंगे। यहाँ पर जो दिया हुआ है अल्फा का जो मान है दो है, बीटा का मान एक है और गामा का मान एक है। ओके, तो अब क्या करेंगे, शून्यकों का योगफल निकालेंगे, यानी alpha plus beta, alpha beta gamma, क्या होता है formula, minus b by a होता है। अल्फा का मान दो, बीटा का मान एक और इसका एक और माइनस, अब बी का मान क्या है, माइनस चार, तो माइनस चार बटा ए का मान कितना है, एक, तो एक हो गया। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, ये देखो, अच्छा एक मिस्टेक हो रहा है, माइनस बी बाई ए होता है ना, तो ए माइनस पहले से और बी का जो मान है माइनस चार है, तो यहाँ पर डबल माइनस है, माइनस और माइनस, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक लिखे हैं। तो एक दो तीन, एक चार हो गया और माइनस माइनस प्लस चार, देखो दोनों इक्वल आ गए। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, फिर हम निकालेंगे Alpha beta, beta gamma, gamma alpha, इसका फॉर्मूला जो होता है सी बाई ए होता है। तो अल्फा का मान दो, बीटा का मान एक, बीटा का मान एक, गामा का मान एक, गामा का मान एक, अल्फा का मान दो। सी का मान कितना है, सी का मान है पाँच और ए का मान है एक, तो पाँच बाटा एक, ये दो तीन और दो पाँच और बराबर में पाँच, ये भी देखो सेम आ गए, यानी इक्वल आ गए, ये भी क्या है, बराबर है। अब चेक करेंगे, अब हम किसको चेक करेंगे, अब चलिए करेंगे क्या, अल्फा बीटा गामा, वो क्या होता है, माइनस डी बाई ए होता है। ठीक है, तो अल्फा का मान दो, बीटा का एक, गामा का एक और माइनस, तो माइनस और डी का मान कितना है, डी का जो मान है माइनस दो है, तो ये हो जाएगा माइनस दो और ए का मान है एक, यानी दो बराबर दो, यानी दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो हम क्या कहेंगे कि इस प्रकार इस प्रकार पी एक्स के पी एक्स के शून्यकों तथा गुणांकों, शून्यकों तथा गुणांकों के संबंध जो है सत्यापित होते हैं, सत्यापित होते हैं। ये आपका आंसर, ठीक है। I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका क्वेश्चन नंबर टू। समझ में आया ना सबको? बहुत इजी है, बस आप ध्यान से करोगे समझ में आएगा। क्वेश्चन नंबर टू देखो, एक त्रिघात बहुपद प्राप्त कीजिए जिसके शून्यकों का योग दो शून्यकों के साथ लेकर, दो शून्यकों के साथ लेकर उनके गुणनफलों का योग तथा तीनों शून्यकों गुणनफल क्रम से इतना इतना है। ये भी देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। और इस तरह का आपने टू पॉइंट थ्री में क्वेश्चन किया था, लेकिन वहाँ पर दो ही था, तीन शून्यक है ना, वहाँ पर दो शून्यक था। कोई बात नहीं, चलिए आपको यहाँ इसको भी सिखाते हैं कैसे बनाया जाता है, आइए इसको भी देखा जाए। ओके, इस क्वेश्चन को हमने लिख लिया पहले, ताकि आप लोग को लिखने में टाइम बर्बाद होगा ना, इसको हमने कट कर दिया। अब देखो, अब हम क्या करते हैं, हमारा त्रिघात बहुपद प्राप्त करना है, ये हमारा क्वेश्चन है, जो कि शून्यक का योग शून्यकों का गुणन, शून्यकों के एक साथ देकर उनके गुणनफलों का योग, मतलब शून्य का योग और शून्य का गुणनफल जो है तीनों शून्य गुणनफल क्रमशः ए ए दिया हुआ है। ये जो दिया है देखिए, पहले हम क्या करते हैं, हमें पता करना है त्रिघात बहुपद, तो लिखेंगे कि माना माना त्रिघात बहुपद क्या होता है पता है ना। त्रिघात बहुपद आपको अभी हम कंपेयर करा रहे थे, जो त्रिघात बहुपद होता है वो होता है a x cube plus b x square plus c x plus d है, ठीक है। ये होता है त्रिघात बहुपद, यही हमें निकालना है। और जो आपका शून्यक है, और इसमें जो आपका शून्यक है वो क्या है, जो शून्यक है वो होता है अल्फा बीटा तथा गामा। तो अल्फा बीटा गामा का जो मान है दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लिख लेंगे अल्फा का जो मान है वो दो है, बीटा का जो मान है माइनस सात है और गामा का जो मान है माइनस चौदह है। अब हमें क्या करेंगे, हमें चाहिए ए का मान, बी का मान, सी का मान, डी का मान। यदि ए बी सी डी का मान आ जाता है तो फिर हमारा त्रिघात बहुपद निकल कर आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखो हम सबसे पहले क्या करेंगे, alpha plus beta plus gamma, क्या होता है formula, minus b by a होता है, ठीक है। तो alpha plus beta plus gamma, अब यहाँ पर देखिए समझिएगा, हमने कुछ मिस्टेक किया। क्या मिस्टेक किया है देखो, यहाँ पर जो हमने मिस्टेक किया है वो हमने ये मिस्टेक कर दिया, जो यहाँ पर देखो यहाँ पर ध्यान से पढ़ो, पहले दो शून्यकों को एक साथ लेकर उन देखो, पहले तो यहाँ से देखो शून्यकों का योग, मतलब शून्य का योग जो होता है वो होता है alpha plus beta plus gamma, ये होता है शून्य का योग का formula alpha beta plus gamma. उसके बाद दो शून्यकों को एक साथ लेकर, उसके लिए क्या होता है, दो पढ़ लो, दो शून्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणनफल का योग, इसका जो होता है alpha beta beta gamma plus gamma alpha होता है, ठीक है, दो जो शून्यकों को लेकर के उनके गुणनफल। और तीसरा जो है शून्यकों का गुणनफल, ये जो होता है अल्फा बीटा गामा होता है, ठीक है। तो ये जो बात हमने लिखा अल्फा का मान ए और बीटा का मान ए और गामा का मान ए, बिल्कुल सरासर गलत है। क्यों गलत है? ये द्विघात बहुपद में होता है, ठीक ना। तो यहाँ से देखिए आपका जो alpha plus alpha plus beta plus gamma, इसका जो मान है दो दिया गया है, ये ध्यान दीजिए, ठीक है। और जो माइनस सात है अल्फा बीटा बीटा गामा और गामा अल्फा, इसका जो मान है माइनस सात है, ये ध्यान दीजिए। और ये जो है अल्फा बीटा गामा, इसका जो मान है माइनस चौदह है, यहाँ पर खुलेआम लिखा गया है, देख लो, हम लोग नहीं ध्यान से पढ़े इसलिए मिस्टेक कर दिया, ठीक है। लेकिन अब तो हो गया ना हमारा, ये सब मान दिया हुआ है। तब आप ये, तब आपको त्रिघात बहुपद का मान निकालना है। तो हम क्या करेंगे, कैसे निकालेंगे, हमें ए बी सी डी का मान चाहिए। तो हम पहले चलते हैं alpha plus beta plus gamma की तरफ। इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, माइनस बी बाई ए होता है। अल्फा बीटा गामा इसका जो मान है वो दो दिया है, हमने दो रखा, माइनस बी बाई ए। अब यहाँ से कंपेयर करेंगे, यहाँ पर बाटा में कुछ नहीं तो एक लिख सकते हैं क्योंकि दो में एक से भाग में कोई मान में फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से देखिए इसको कंपेयर करेंगे, इसको इससे कंपेयर, ऊपर को ऊपर से कंपेयर। तो यहाँ जब कंपेयर करेंगे तो बी का मान क्या हो जाएगा, माइनस बी बराबर टू, यानी बी माइनस इधर आएगा ना तो माइनस टू हो जाएगा। बी का जो मान आ गया माइनस टू आ गया। अब इसको कंपेयर करेंगे, ए का मान क्या हो जाएगा, ए का मान हो जाएगा एक, ठीक है। फिर हम निकालेंगे इसका alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर क्या दिया है, फार्मूला क्या होता है, सी बाई ए होता है। और इस टोटल का जो मान है उस माइनस सात दिया है, तो हो गया माइनस सात बटा सी, और ए का जो मान हमने निकाल कर लाया एक, यहाँ पर एक भर देंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा दो तो माइनस सात से और एक से करेंगे माइनस सात बराबर सी, यानी सी का जो मान आ गया माइनस सात आ गया। फिर फिर क्या करेंगे, alpha beta gamma, alpha into beta into gamma बराबर क्या होता है, माइनस डी बाई ए होता है। तो इसका जो मान है माइनस चौदह है, माइनस चौदह बराबर माइनस डी, और ए का मान क्या दिया है, ए का मान क्या लाए हो एक, एक भर दो, दोनों cross multiplication minus minus plus हो जाएगा, यानी डी का जो मान आ गया वो क्या आ गया, चौदह आ गया, ठीक है। हमने ए का मान, सी का मान, डी का मान ला दिया, ठीक है, और यहाँ पर बी का ही मान ला दिया, ए बी सी डी का मान आ गया। अब हम क्या करेंगे, त्रिघात बहुपद लिखेंगे।
त्रिघात बहुपद का फार्मूला जो होता है वो होता है a x cube b x square c x plus d. अब सबका मान भर दीजिए, ए का मान है वन तो एक्स क्यू हो जाएगा, और बी का मान माइनस टू तो minus two x square, c का मान है माइनस सात तो माइनस सेवन एक्स, और डी का मान है, डी का मान क्या है फोर्टीन ना, तो हो गया फोर्टीन। अच्छा यहाँ पर गलत नहीं ना हो रहा है, इसका जो मान है माइनस फोर्टीन है, ठीक है, और हमारा जो फार्मूला होता है अल्फा बीटा गामा का मान है डी बाई होता है, ठीक है ठीक है ठीक है, बिल्कुल सही है। ये हमारा जो आंसर है ये इतना हो जाएगा। ओके, आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। तो बहुत इजी था, बस इस क्वेश्चन में क्या था ना कि सबसे पहले हमें त्रिघात बहुपद बताना था, हमने उसको ले लिया जो फार्मूला होता है, और जो शून्यक है वो दिया हुआ है, अल्फा बीटा गामा का मान ए, alpha beta beta gamma gamma alpha का मान ए, और alpha into beta into gamma का मान ए। हमने इसको रखा और उसके बाद इस फार्मूला पर रखा, ए बी सी डी का मान आ गया, त्रिघात बहुपद में रख दिया, आंसर हो गया। तो इजी था, बहुत इजी था, ठीक ना, लेकिन हम लोग थोड़ा सोच रहे थे कि ज़्यादा भास्ट होगा, ऐसा होगा वैसा, कुछ नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, उसको देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, यदि बहुपद x cube minus three x square plus x plus one के शून्यक a minus b a plus b हो तो ए और बी ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन है, पहले हम क्वेश्चन को थोड़ा लिख लेते हैं, थोड़ा अच्छा रहेगा, सामने क्वेश्चन रहता है तो पढ़ाने में भी अच्छा रहता है और आप लोगों को पढ़ने में भी अच्छा रहता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि बहुपद यदि बहुपद x cube minus three x square minus छब्बीस एक्स स्क्वायर, अच्छा गलत लिख रहे हैं मैं, देखो कॉल आने की वजह से हमने गलत लिख दिया है, कोई बात नहीं है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, यदि बहुपद यदि बहुपद x cube minus three x square plus x plus one के शून्यक के शून्यक क्या है, ए माइनस बी है, ए है, ए प्लस बी है, हो तो हो तो ए और बी का मान ज्ञात करना है, ए तथा बी का मान ज्ञात कीजिए। मान आपके सामने बुक होगा, अपने किताब में देख सकते हो, ठीक ना, ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन रहा। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए ये भी बहुत ईजी है और ध्यान से देखिएगा, आपके एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो दिया है पी एक्स का वैल्यू उसको लिखो। पी एक्स का जो मान है X cube minus three x square x plus one. Okay, अब इसका हम देखो ए बी सी डी का मान निकालना है तो हम क्या करेंगे, देखो एक बात बताते हैं, इसको तुलना करो किससे, A x square B x plus C plus D से, क्योंकि ए बी सी का मान निकल करके आएगा। तो इसकी तुलना करते हैं, इसकी तुलना करने ना, तो इसकी तुलना करने पर लिख लेते हैं, इसकी तुलना करने पर। अच्छा तुलना कैसे करेंगे, यदि हम तुलना A x square B x plus C से और डी से कर देंगे तो हमारा direct A B C D का मान आ जाएगा, लेकिन ऐसे नहीं हो पाएगा। इसको हम तुलना करेंगे बड़ा ए लेकर के, बड़ा एक्स स्क्वायर, सब बड़ा कैपिटल लेटर यूज करेंगे। अच्छा आखिर ऐसा हम एक्स क्यों लिखो, अच्छा हम कैपिटल एक्टर कैपिटल लेटर क्यों यूज यूज कर रहे हैं पता है, देखो कैपिटल लेटर इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर छोटा वाला यूज कर दिया गया है, ठीक है, इसलिए हमने अब बड़ा यूज कर रहे हैं, तभी ना डिफरेंट रहेगा जी, दोनों में तो एक ही जैसा दोनों आ जाएगा तो फिर हम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। अब चलिए हम इससे कंपेयर करते हैं तो ए का मान यहाँ से कुछ नहीं तो एक कोएफिशिएंट रहता है, तो ए का मान हमारा एक हो गया। कोएफिशिएंट का मतलब गुणांक होता है, इससे इससे कंपेयर करेंगे तो ए का मान एक, इससे कंपेयर करेंगे तो बी का मान कितना जाएगा माइनस थ्री, इससे इससे कंपेयर करेंगे सी का मान, इसमें कोएफिशिएंट कुछ नहीं तो एक छिपा रहता है तो एक, और डी का मान, डी का मान एक, ठीक है, ए बी सी डी का मान हमारा निकल गया। अब क्या करेंगे, अब देखिए इसका जो शून्यक है वो दिया हुआ है, ये देखो शून्यक दिया हुआ है, लिखेंगे चूंकि चूंकि जो हमारा पी एक्स का शून्यक है, पी एक्स के शून्यक है वो क्या है, A minus B A A plus B है, ठीक है। हमें क्या निकालना है, हमें तो ए बी सी का मान निकालना है। क्या करेंगे, देखिए हम सबसे पहले चलेंगे alpha beta plus gamma, alpha beta plus gamma, इससे क्या निकलेगा हमारा, इसका जो फार्मूला होता है ये होता है माइनस बी बाई ए। आखिर यहाँ कैपिटल क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि स्मॉल पहले से इस क्वेश्चन में यूज कर लिया है, हमारा हक नहीं है कि जो चीज़ पहले हो गया है उसको दोबारा से हम लें, तो हम उसको छोटा से कर दिए तो इसको बड़ा से कर दिए। तो अल्फा बीटा प्लस गामा, इसका जो मान है वो क्या है, देखो अल्फा का जो मान है ए है, बीटा का मान ए है और गामा का मान ए है। तो यहाँ पर देखो अल्फा का मान ए माइनस बी प्लस बीटा का मान ए, गामा का मान ए प्लस बी बराबर माइनस अब बी, बी का मान क्या है माइनस थ्री ना, तो माइनस थ्री, ए का मान एक तो एक हो गया, ठीक है। अब ये बी माइनस बी तीन वो ए हो गया बराबर में ये तीन, ठीक है, तीन तीन कट गया, ए का जो मान आ गया एक आ गया, ये आपका ए का मान आंसर हो गया, ठीक है। फिर हम अल्फा बीटा गामा क्या हो जाएगा माइनस डी बाई ए होता है। आखिर आप कहेंगे कि सर आप alpha beta alpha beta beta gamma gamma alpha क्यों नहीं निकाल रहे हो, तो देखो उसको निकालने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमें सी का मान तो निकालना ही नहीं है, हमें तो सिर्फ चाहिए ए और बी का मान। यदि सी का मान निकालना होता तो हम इसको यूज करते, ठीक है। चलिए अल्फा बीटा गामा, तो अल्फा बीटा गामा का मान क्या दिया है, अल्फा का जो मान है ए माइनस बी है और बीटा का जो मान है बी है और गामा का मान जो है ए प्लस बी है, माइनस और डी का मान क्या है, डी का मान है एक, तो ये हो गया एक, ए का मान कितना है एक, तो ये हो गया एक, ठीक है। A minus B A plus B किसका फॉर्मूला होता है, A square minus B square का, और यहाँ पर ए बी और बराबर में माइनस एक। ए का मान पता है ना, ए का मान एक है तो एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, एक बी स्क्वायर इंटू बी बराबर माइनस एक। अब यहाँ से क्या करेंगे, अच्छा यहाँ पर ए है ना, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, क्योंकि यहाँ पर जो वैल्यू है बीटा का ए है ना, तो यहाँ पर ए लिखो, यहाँ ए का मान मान लो एक तो एक हो गया, यानी वन माइनस बी स्क्वायर बराबर माइनस वन हो गया, माइनस बी स्क्वायर बराबर माइनस वन, ए प्लस रहेगा तो माइनस वन, यानी माइनस बी स्क्वायर बराबर माइनस टू, माइनस माइनस खत्म, स्क्वायर इधर आएगा तो रूट लगेगा दो, प्लस माइनस रूट में आ जाएगा। अब देखो प्लस माइनस रूट टू आ गया, बी का जो वैल्यू है प्लस माइनस रूट टू लिखेंगे, अतः ए का जो मान है एक और बी का जो मान है plus minus root two, answer. ठीक है, ये बहुत इजी है, इसमें कुछ खास नहीं है, बस थोड़ा सा आप लोग मेहनत नहीं करते हो, डरते हो, ठीक है, बाकी सब इजी प्रोसेस है इसका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, यदि बहुपद x के power four minus six x cube minus छब्बीस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ अड़तीस एक्स प्लस पैंतीस के दो शून्य इतना हो तो शून्य ज्ञात कीजिए। ये भी क्वेश्चन हम लोग किए हैं, कहाँ पे, 2.3 में, ठीक है। चलिए इसको बनाते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन लगेगा बनाने में, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ये भी इजी कंसेप्ट है, 2.3 में आप लोग ऐसा क्वेश्चन किए हो, ठीक है। इसका दो और शून्य ज्ञात करना है, पहले से दो शून्य दिया हुआ है और अन्य दो शून्य इसको ज्ञात करना होगा, ठीक है। क्या करेंगे, सबसे पहले जो px का वैल्यू दिया रहता है उसको लिख लिया जाता है। तो px का जो वैल्यू है वही आपका x के पावर फोर माइनस छः एक्स क्यूब माइनस छब्बीस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ अड़तीस एक्स माइनस पैंतीस, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये जो px का जो शून्यक है दिया हुआ है तो लिखेंगे px के दो शून्य, px के दो शून्य क्या है, दो प्लस माइनस रूट थ्री है। ओके, अब देखिए आप लोग को पढ़ाए हैं 2.3 में कि जो दो शून्यक है दो और प्लस माइनस रूट थ्री, ये कैसे आया होगा, जब ये x माइनस एक्स माइनस दो प्लस रूट थ्री होगा, और एक एक्स माइनस दो माइनस रूट थ्री होगा, इस फॉर्म में होगा तब ये हमारा ये कंडीशन आया होगा, ठीक है। आप लोग 2.3 में जब ऐसा क्वेश्चन किए होंगे तो आपको पता चलेगा, नहीं किए होंगे तो आपको नहीं पता चलेगा। तो प्लीज़ आप लोग 2.3 पढ़े होंगे, मैं मैं तो ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पढ़ लिए होंगे यार, ठीक ना, क्योंकि 2.4 वही बनाता है जो अच्छे अपने आप को मानता है पढ़ने में, ठीक ना। तो आप एक अच्छे महान स्टूडेंट हो, ठीक है। तो टू प्लस माइनस रूट थ्री कैसा आया होगा, जब इस कंडीशन में होगा तो, ठीक है। फिर इसका अपोजिट हम बताएंगे कैसे आया है, ठीक है, आप ध्यान देते चले जाओ। अब देखो इस फॉर्म में होगा तो ए आया होगा, इसको आगे करते हैं तो क्या होगा, देखो इन दोनों के साथ में कर लेते हैं, तो एक्स माइनस टू प्लस है ना, ए माइनस इसमें मल्टीपल कर देगा तो माइनस रूट थ्री, फिर इसको एक साथ कर लेते हैं तो एक्स माइनस टू और माइनस माइनस प्लस रूट थ्री, इस फॉर्म में होगा। अब देखो यहाँ पर दोनों एक जैसा है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। अब माइनस ए भी दोनों एक जैसा है, माइनस प्लस है तो रूट थ्री का स्क्वायर कर लेंगे। जब इसको तोड़ेंगे ए माइनस बी पर होल स्क्वायर तो हो जाएगा ए स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर प्लस क्या होता है माइनस टू ए बी ना, तो फोर एक्स हो जाएगा और प्लस बी स्क्वायर तो फोर हो जाएगा, और इसको रूट थ्री करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा। यानी इसको ब्रेक करेंगे तो x square minus four x और प्लस वन हो जाएगा, इतना आ जाएगा। अब ये कैसे आया है ये आपको समझना है, ठीक है, ये आपको समझना है। देखिए यदि ये two plus minus root three है इस फॉर्म में होगा तब ये आंसर जाकर के इस तरह से आया होगा, ठीक है। तो हमने उसी को पकड़ा कि इसके फॉर्म यदि हो तो ये आ जाएगा। तो आप लोग 2.3 जाके कंसेप्ट बताए हैं, आप लोग उसमें पढ़े होंगे तो आप लोग को समझ में आ रहा होगा, जिनको नहीं समझ में आ रहा होगा जाकर पहले 2.3 पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक ही काम को बार बार बताना अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। अब जैसे ए वाला आया, हम क्या करेंगे, इसमें पी एक्स में पूरा में डिवाइड कर देंगे। तो डिवाइड करते हैं x square minus four x plus one, divide करते हैं एक्स के power four minus six x cube minus छब्बीस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ अड़तीस एक्स माइनस पैंतीस, ठीक है। इसको भाग देते हैं, भाग देंगे ना वही हमारा जो यहाँ पर आंसर आएगा उसी गुणनखंड कर देंगे तो हमारा शून्य आएगा, ठीक है। तो चलिए x के पावर फोर लाना है तो एक्स स्क्वायर में कितना से कर दें, एक्स स्क्वायर से, तो ये हो जाएगा एक्स के पावर फोर, फिर फोर एक्स ले और एक्स स्क्वायर से करेंगे कितना हो जाएगा माइनस फोर एक्स क्यूब, minus four x cube, ये प्लस तो माइनस, ये माइनस तो प्लस, ये कट गया। यहाँ से कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ से प्लस यानी माइनस टू एक्स क्यू और छब्बीस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ अड़तीस एक्स माइनस पैंतीस। यहाँ पर माइनस टू एक्स क्यू लाना है तो एक्स स्क्वायर में कितना से कर दें, इसमें माइनस टू एक्स कर देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा माइनस टू एक्स क्यू और फोर एक्स और माइनस टू एक्स स्क्वायर से minus eight x square, one से और टू एक्स ले माइनस टू एक्स, ये कितना हो जाएगा, ये तो ख़त्म, साइन चेंज, तो छब्बीस में से आठ घटेगा कितना आएगा, ये हो जाएगा छब्बीस में से आठ घटेगा, छब्बीस है, छब्बीस है कितना है, ओ यार मिस्टेक तो नहीं कर रहे हम ना, हमने मिस्टेक कर दिया। देखो फोर एक्स ले टू एक्स ले किया तो फोर एक्स क्यू और वन से और टू एक्स ले करेंगे तो कितना होगा, वन टू एक्स ले तो बाकी रह गया ना, वन और टू एक्स ले करेंगे तो कितना हो जाएगा, यार मिस्टेक कहाँ हो रहा है, अच्छा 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 पहली बार में ही मिस्टेक हो गया, एक्स स्क्वायर से और एक्स स्क्वायर से किया तो इतना आया, फोर एक्स ले और एक्स स्क्वायर से इतना आया, तो वन से और एक्स स्क्वायर से करेंगे तो एक्स स्क्वायर ना होगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर होगा, साइन चेंज करेंगे तो पच्चीस और सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये प्लस है, ये प्लस है ना और ये माइनस है, यहाँ पर ध्यान से कर लो पहले, एक्स स्क्वायर से और माइनस टू एक्स से minus two x cube, minus four x ले और माइनस टू एक्स ले करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएगा ये वाला यार, एट एक्स क्यू, वन से और माइनस टू एक्स करेंगे माइनस टू एक्स, ठीक है। अब सत्ताईस और साइन चेंज होगा माइनस सत्ताईस और आठ कितना, माइनस पैंतीस एक्स स्क्वायर, ये साइन चेंज अट्ठा एक सौ अड़तीस और दो कितना एक सौ चालीस हो जाएगा और ये माइनस पैंतीस। अब इसको पैंतीस कैसे करेंगे, माइनस पैंतीस ले करेंगे तो माइनस पैंतीस ले और एक्स स्क्वायर से करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस पैंतीस एक्स स्क्वायर, फोर एक्स ले और पैंतीस ले करेंगे कितना एक सौ चालीस हो जाएगा ना, एक सौ चालीस, और वन से और पैंतीस माइनस पैंतीस ले करेंगे ये हो जाएगा पैंतीस, माइनस तो प्लस, प्लस तो माइनस, माइनस तो प्लस, सब कट करके जीरो आ गया। अब जैसे जीरो आया हमारा क्या करेंगे काम है कि इसको गुणनखंड निकाल देंगे, गुणनखंड निकाल देंगे। इस तरह का क्वेश्चन हम लोग पीछे किए हैं, ठीक ना, इसलिए हम इतना जल्दी जल्दी कर रहे हैं। X square minus two x minus पैंतीस, इसका गुणनखंड करिए तो क्या हो जाएगा, इसका यदि गुणनखंड करते हैं माइनस टू एक्स ला रहे हैं यानी सात एक्स और प्लस फाइव एक्स रख लेंगे, दोनों को जोड़ हटाव करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा और माइनस पैंतीस बराबर में जीरो। इसमें कॉमन लीजिए, एक्स माइनस सात हो गया, इसमें से पाँच कॉमन लेंगे तो पाँच एक्स माइनस सात हो गया बराबर में जीरो। तो पहले एक्स माइनस सात फिर बाहर वाला एक साथ एक्स प्लस फाइव बराबर में जीरो, तो एक्स माइनस सात बराबर जीरो और एक बार एक्स प्लस फाइव बराबर जीरो, तो एक्स बराबर आ गया सात और एक्स बराबर आ गया माइनस पाँच। अतः पी एक्स के अन्य जो शून्यक आया वो क्या आया, वो आ गया माइनस पाँच और सात होगा आंसर, ठीक है। आई होप कि आप लोग को ये भी समझ में आया होगा। अब इसका लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन आज तक से हमें नहीं लगता है कि इससे कोई ज़्यादा कठिन भाग बनाया होगा। आप लोग नाइन्थ में पढ़े होंगे, टेंथ में भी बहुत सारा भाग बनाए, लेकिन किसी भी बुक से आप मिला लेना, ये जो पांचवा क्वेश्चन है, ये जो भाग है, इतना में इतना से भाग देना है, उसके बाद के और ए का मान निकालना है। पहले जो भाग वाला प्रोसेस है ना, बहुत कठिन है, हमारे सभी बच्चे डर जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है, लेकिन हम इसके लिए बहुत टाइम देने वाले हैं आप लोगों को और बहुत अच्छे से आज बताने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिए, ध्यान से देखिए, समझिएगा, और आज से आप लोग भाग बनाना सीख जाएंगे। बहुत मज़ेदार भाग है और आप किसी को बताइएगा आज से, ठीक है। चलिए इसको हम बना करके आपको दिखाते हैं। आइए तो इस क्वेश्चन को ध्यान से करना है, ठीक है। क्या करना है कि इतना में इतना से भाग देना है, ठीक है। तो हम पहले लिख लेते हैं x square minus two x plus k, x के power four minus six x cube plus सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स प्लस टेन। इसको भाग देना है, भाग दीजिए। कैसे देंगे देखिए, सबसे पहले x के पावर फोर लाना है तो एक्स स्क्वायर में कितना से कर देंगे, यहाँ पर लिख लेते हैं इसका आंसर ऊपर में एक्स स्क्वायर से भाग देते हैं, तो ये आ गया एक्स के पावर फोर। फिर टू एक्स ले और एक्स स्क्वायर से करेंगे, ये हो जाएगा माइनस टू एक्स क्यू। फिर के ले और एक्स स्क्वायर से करेंगे तो ये हो जाएगा के के एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब इसको कटाइए, साइन चेंज करिए, प्लस तो माइनस, माइनस तो प्लस, प्लस तो माइनस, ये कट गया। ये छः में से ये दो घटाएंगे, कितना आएगा माइनस फोर एक्स क्यू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है और ये भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर सोलह यहाँ पर के है, तो दोनों को कैसे जोड़ पाएंगे? ऐसा तो नहीं कि सोलह और सत्रह हो जाएगा, एक के है। तो इसको जोड़ने का जो तरीका है ध्यान दीजिएगा, यहीं से आपको कंसेप्ट समझने के लिए बनता है, ठीक है। इन दोनों को जोड़ेंगे कैसे, देखो कोष्ठ बना लेंगे, ठीक है, सोलह और ये माइनस है ना, घटाना है, सोलह में से माइनस करना है के, ऐसे कर लेंगे। ऐसा तो नहीं है कि सोलह में से घटा लेंगे सत्रह हो जाएगा, सोलह में से घटा लेंगे पंद्रह हो जाएगा, जोड़ देंगे, ऐसा तो नहीं है। के है तो इसको इस तरह से करेंगे, ठीक है। यदि प्लस आता है तो सोलह प्लस के, माइनस या साइन है तो सोलह माइनस के हो गया, इस तरह से जोड़ घटाव करते हैं, ठीक है। और एक्स स्क्वायर दोनों के लिए है, इसमें इंटू कर देंगे कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर, और ऊपर जो है उतार लेंगे माइनस पच्चीस एक्स प्लस टेन, ओके। ध्यान से समझना है, ये क्वेश्चन बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन में रहते हैं, हम अक्सर देखते रहते हैं, ठीक है। अब फोर एक्स क्यू लाना है तो किससे कर दें, माइनस फोर एक्स ले कर देते हैं, माइनस फोर एक्स ले, तो हो जाएगा minus four x cube. Two x ले और माइनस फोर एक्स ले करेंगे तो कितना हो जाएगा, minus eight, minus minus plus हो जाएगा eight x square plus eight x square, okay. फिर के ले और माइनस फोर एक्स ले करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस फोर के एक्स हो जाएगा। इतना हो गया, ये माइनस तो प्लस एक खत्म। अब इन दोनों को जोड़ना है जी, तो कैसे जोड़ेंगे, तो प्लस सोलह माइनस के, दोनों का कोफिशिएंट एक ही है इसलिए एक दोनों में जोड़ाएगा, तो सोलह माइनस के, सोलह माइनस के, और इसका साइन चेंज हो जाएगा ना, क्योंकि ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस आठ कर लेंगे, ठीक है। और दोनों में एक्स स्क्वायर है तो फिर एक्स स्क्वायर कर लेंगे। ये प्रोसेस ध्यान से देखते चले जाओ, ठीक ना। पहले सोलह माइनस के में से इसको माइनस करना है तो सोलह माइनस के, और फिर ये माइनस आठ है तो इसको माइनस कर दिया, एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट है तो एक्स स्क्वायर। अब इनको जोड़िए, पच्चीस में से चार घटाएंगे तो कितना जाएगा, माइनस कितना, ये तो घटा नहीं पाएंगे, तो इसको लिखने का तरीका क्या होगा, पहले ध्यान दो, ये तो माइनस है ना, ये माइनस है, ये माइनस है और ये क्या है प्लस है, तो यहाँ पर प्लस साइन दे दो, ठीक है। और ये माइनस पच्चीस है तो माइनस पच्चीस ही लिखेंगे, और ये माइ ये प्लस फोर के है ना, प्लस फोर के है तो प्लस फोर के, दोनों का कोएफिशिएंट एक जैसा है तो हमने एक्स लिख लिया, प्लस टेन है तो ये हो गया टेन, ओके। अब क्या करेंगे, अब देखो, अब हम इसको कटाने कटाना चाह रहे हैं तो ये तो नहीं कट पाएगा। देखो इस सोलह माइनस के माइनस आठ है तो इसको घटा सकते हैं, इसको आप या करके ऐसे भी लिख सकते हो एक स्टेप, क्योंकि यहाँ पर जगह नहीं है ना, तो एक स्टेप इसको ऐसे भी कर सकते हो। सोलह में से आठ जाएगा तो आठ माइनस के एक्स स्क्वायर, इसको आप ऐसा या करके लिख सकते हो, ठीक ना। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखो पच्चीस और प्लस फोर के है तो प्लस वाला जो है ये फोर के जो है इसको पहले लिख लेते हैं, फोर के को पहले लिख लेते हैं, प्लस फोर के माइनस पच्चीस को बाद में ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। एक्स कोएफिशिएंट है तो एक्स और प्लस टेन। अब यहाँ पर एट माइनस के का एक्स स्क्वायर लाना है, इसमें कितना से कर दें तो एट माइनस के से कर देते हैं। यहाँ पर हम एट माइनस के से मल्टीपल कराते हैं तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एट माइनस के का एक्स स्क्वायर, ओके। फिर फिर क्या करेंगे, एट माइनस के से टू एक्स ले करेंगे, ये क्या हो जाएगा एट माइनस के एक्स स्क्वायर से करेंगे, अब टू एक्स और इतना से करेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी का आठ एक्स स्क्वायर में हो जाएगा, आठ एक्स स्क्वायर में हो जाएगा नहीं, एट माइनस के से और टू एक्स ले करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू इंटू, ठीक है, ये हो जाएगा minus two into eight minus k x हो जाएगा। अब प्लस एट माइनस के से और के से करेंगे तो ये हो जाएगा k into eight minus k, इसको करिए, ये देखो प्लस तो ये माइनस, ये कट गया ख़त्म, ये माइनस तो प्लस, ये प्लस तो माइनस, इसको घटाइए, इसमें से इसको क्या करना है, दोनों को जोड़ना है, दोनों को क्या करना है, जोड़ना है। कैसे जोड़ेंगे, देखो हम पहले क्या कर लेते हैं कि फोर के, ये फोर के है ना, तो फोर के माइनस पच्चीस, अब ये देखो प्लस हो गया है, ये दोनों क्या हो गया है, प्लस हो गया। इसको गुना कराएंगे, गुना कराएंगे तो कितना हो जाएगा, तो प्लस लिख लेंगे आठ दूनी सोलह माइनस टू के, ठीक है, माइनस टू के और एक्स है तो एक्स, अब प्लस प्लस, अरे देखो क्या बच गया, नहीं माइनस है ना तो माइनस, इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा के आठ माइनस के अब प्लस दस हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए इसको सेपरेट कर लेते हैं, या लिख करके इसको घटाइए, देखिए फोर के माइनस पच्चीस प्लस सोलह माइनस टू के, टोटल में है एक्स, ये दोनों एक ही में है, ठीक ना। अब माइनस ये हो गया के और आठ माइनस के और प्लस दस, इसको करिए तो ये कितना हो जाएगा, ये आपको करेंगे तो हो जाएगा माइनस पच्चीस और सोलह जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस नौ, फोर में से टू के जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस टू के और ये एक्स माइनस और एक के आठ माइनस के और प्लस दस, ये जो आया आपका शेषफल आ गया, ये क्या आ गया, शेषफल आपका आ गया, ये आपका शेषफल है। समझ में आया सबको। और इसको मान लो समीकरण फर्स्ट, ये आपका शेषफल बच करके आ गया और इसको मान लो समीकरण फर्स्ट है। परंतु आपका एक जो शेषफल है पहले से दिया गया है, देखो दिया हुआ दिया जाए तो शेषफल x प्लस ए आता है पहले से, तो x प्लस ए को क्या कर लो, जो दिया गया है शेषफल, ये जो शेषफल है x प्लस ए को इसको मान लो सेकंड। अब दोनों में क्या करेंगे, समीकरण फर्स्ट और सेकंड से कंपेयर कर देंगे, समीकरण फर्स्ट तथा सेकंड से क्या करेंगे, देखो ये x है और ये ए क्या होता है, कांस्टेंट होता है, तो x कोएफिशिएंट x कोएफिशिएंट इससे दोनों से कंपेयर करा देंगे, x x यानी क्या हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, देखो जब इसको कंपेयर कराएंगे तो यहाँ पर नाइन माइनस टू के है, नाइन प्लस टू के, नाइन प्लस टू के है और इसका कोएफिशिएंट क्या है, एक है, तो क्या हो जाएगा टू के बराबर एक है, माइनस नौ इधर जाएगा तो प्लस नौ हो जाएगा, तो टू के बराबर हो जाएगा दस, तो के बराबर आ जाएगा यहाँ से गुना कर जाएगा तो भाग, यानी के बराबर पाँच, ठीक है। अब देखो इसको एक कांस्टेंट वाला है, एक कांस्टेंट वाला है, इससे कंपेयर करेंगे, इससे जब कंपेयर करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बराबर ए बराबर क्या हो जाएगा माइनस के आठ माइनस के प्लस दस, तो ए बराबर के का मान क्या है माइनस पाँच, यहाँ माइनस पाँच भर देंगे और आठ और माइनस के का मान पाँच और प्लस दस, तो ए बराबर माइनस पाँच, आठ में से माइनस तीन माइनस पाँच जाएगा, ये क्या हो जाएगा माइनस तीन और प्लस दस, दस, यानी ए बराबर पाँच तिहाई, अच्छा अच्छा ये गलती हो रहा है, आठ में से पाँच जाएगा प्लस तीन होगा, माइनस पाँच से और तीन से करेंगे माइनस पंद्रह और प्लस दस, यानी ए बराबर माइनस पाँच, ये आपका आंसर हो गया। के का मान पाँच, ए का मान माइनस पाँच आ गया। लिख लेंगे लास्ट में कि अतः के का मान जो है पाँच, ए का मान जो है माइनस पाँच। यदि समझ में नहीं आया हो तो फिर से एक बार वीडियो को देखिए, सब चीज़ समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा भाग जो है बहुत डिफिकल्ट है, देखता है कि देख, देख रहे हो ना कैसा शेषफल आया हुआ है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन ईजी भी है, समझेंगे तो, नहीं समझेंगे तो आप ज़िंदगी पर डरते रह जाओगे, आपको कभी समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। और आज का हमारा जो वीडियो था, इस वीडियो में हम लोग Exercise 2.4 पूरा कंप्लीट कर लिए। यदि कहीं भी दिक्कत हो, कहीं भी कंसेप्ट में आपको कंप्लीट नहीं हो रहा है और आपको यदि चाहिए कि मेंबरशिप में ज्वाइन करके हम पूरा फुल कोर्स कर लें, हर एक एक्सरसाइज का वीडियो, एग्जाम्पल का Solution, नोट्स मिलेंगे आपको, अलग से डाउट क्लास मिलेंगे, यदि चाहते हो तो उसके लिए चार सौ निन्यानवे रुपया लगता है पूरे साल के लिए, ठीक है। और सभी चीज़ आपको मिल जाएंगे। आपको हंड्रेड परसेंट मैथ कंप्लीट कराने की मैं गारंटी देता हूँ। यदि आप उसमें जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हो। उसके लिए eight three eight three eight nine six one one nine पर आप कॉल कर सकते हो, कॉल करके या व्हाट्सअप भी कर सकते हो। आपको मेंबरशिप में ज्वाइन किया जाएगा। आप चार सौ निन्यानवे रुपये पेड करते हो तो, और पूरे साल के लिए चार सौ निन्यानवे नहीं कि मतलब फिर से लिया जाएगा, नहीं, पूरे साल के लिए चार सौ निन्यानवे रुपये आपको हंड्रेड परसेंट मैथ कंप्लीट कराने की गारंटी मैं देता हूँ, ठीक है। I hope कि आप लोग को आज की क्लास अच्छा लगा हो। यदि जुड़ना चाहते हैं इसमें जरूर हेल्प, हेल्प सपोर्ट में जुड़िए आप, ठीक ना। सपोर्ट मेंबरशिप में आपको हंड्रेड परसेंट मैथ कंप्लीट कराएंगे।